नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर इस घर पे ध्यान दें, एक बीम आपको सबसे ऊपर छत पे दिखता होगा, दूसरा बीम इस लेवल पे है दोस्तों, तीसरा बीम यहाँ पे है, चौथा बीम यहाँ पे है और पांचवा बीम अगेन दोस्तों जो है वो नीचे में दिया गया है। तो क्या एक घर में one two three four five पूरे पाँच बीम दिए गए हैं दोस्तों, कितनी बीम की एक्चुअल में आवश्यकता होती है और कितना इसमें एक्स्ट्रा बीम है, किसको हम लोग हटा सकते हैं? क्योंकि जितना बीम आएगा दोस्तों उतना ही ज़्यादा आपका कंक्रीट का खर्चा बढ़ेगा। साथ ही साथ दोस्तों रेनफोर्समेंट यानी कि लोहे के सरिया भी उनमें लगाए जाते हैं, शटरिंग वगैरह का भी अलग से दोस्तों हिसाब होता है। तो मतलब खर्चीला चीज़ है एक बीम को बनाना। तो एक्चुअल में कितने बीम की इस बिल्डिंग में आवश्यकता थी या फिर कम से कम कितने बीम में इस घर को तैयार किया जा सकता है, और ये ध्यान में हमेशा रखना है दोस्तों, किसी भी बीम को हटाने से बिल्डिंग के मजबूती में किसी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं आना चाहिए। बहुत से लोग का यह भी मानना है दोस्तों कि जितना बीम देंगे उतना ही मजबूती बढ़ेगी। दोस्तों मजबूती तो बढ़ रही है, क्या हमें उस मजबूती की एक्चुअल में आवश्यकता है? क्या आपके पैकेट पे कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा अगर लोड पड़ रहा है तो किस तरीके से उसको कम कर सकते हैं? जितनी आवश्यकता है दोस्तों उतनी बीम की अगर बात की जाए इस वाले कंडीशन पे दोस्तों, बिल्डिंग के नीचे से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये है ग्राउंड बीम, आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये ग्राउंड बीम है ना, आपको ग्राउंड के अंदर दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। ये देखिए, ये बीम यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ऐसे भी दोस्तों कोशिश कीजिए कि हमेशा दोस्तों जो ग्राउंड है ना उससे कम से कम छः इंच नीचे से दोस्तों इस वाले ग्राउंड बीम को आप स्टार्ट कीजिए। और सबसे पहला बीम यही होता है। और इस ग्राउंड बीम का काम होता है, पहला काम जो होता है दोस्तों, जो फुटिंग से कॉलम आ रहा है ना, ये एक कॉलम हो गया, वो एक कॉलम हो गया, ये कॉलम हो गया, फिर इस साइड भी जो कॉलम आ रहे हैं दोस्तों, उन कॉलम को एक तरह से एक दूसरे से टाई करता है, टाई बीम का भी ये काम करता है, ठीक है। दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर ये जो ब्रिक वर्क किया गया दोस्तों, अगर वो सिर्फ ज़मीन पे कर देंगे, मिट्टी पे कर देंगे, तो मिट्टी जैसे धंसेगी दोस्तों, ये दीवार भी नीचे की तरफ धंसती चली जाएगी। बहुत जगह हमने जो है वो इस पे वीडियो भी डाला है, बहुत जगह इस जगह पे दोस्तों क्रैक्स भी देखने को मिलते हैं। तो ग्राउंड बीम का ये काम हो गया। अब दोस्तों ये, ये प्लिंथ बीम देना है कि नहीं देना, ये डिपेंड करता है कि आपका जो ग्राउंड लेवल है और ये दोस्तों फर्श लेवल है, ठीक है, दोनों के बीच में कितना ज़्यादा गैप बन रहा है। थोड़ा समय दीजिए दोस्तों, हर एक चीज़ को डिटेल में बताऊंगा पूरे छत तक, ठीक है। ग्राउंड से छत तक अगर जानकारी आपने ले ली, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको फ्यूचर में कभी भी दोस्तों नहीं होगी। अपने घर के लिए किसी को एडवाइस देना है या फिर दोस्तों फ्रेंड रिलेटिव का घर बन रहा है, वहाँ भी आप एक बढ़िया डिसीजन अपने जानकारी के अनुसार दोस्तों ले सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ऐसे जानकारी आप तक मैं पहुंचाता रहूँगा। दोस्तों ये डिपेंड, बहुत से लोग इस जगह पे ये जो ये फर्श लेवल है, ठीक है, ये फर्श लेवल है और ये जो आप देखेंगे, इधर से मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको शुरू से यहीं पे बता रहा हूँ दोस्तों, चीज़ें ज़्यादा समझ में आए, ठीक है। ये फर्श लेवल है, ठीक है। इसकी अगर हाइट देखी जाए दोस्तों ग्राउंड बीम से लेकर के फ्लोर लेवल तक दोस्तों साढ़े तीन फीट का हाइट हो रहा है, ठीक है। और एक चीज़ का हमेशा आप ध्यान देंगे दोस्तों, अगर आपको ग्राउंड बीम देने के बाद में दोस्तों तीन फीट से ज़्यादा, अगर साढ़े तीन फीट चार फीट तक दोस्तों आपको मिट्टी भरवाना है, अगर चूंकि ये ज़मीन इस लेवल पे थी, ठीक है, घर बनाना आपने स्टार्ट किया, ब्रिक वर्क किया और यहाँ पे फ्लोर लेवल रखना है, ठीक है। चूँकि दोस्तों यहाँ पे अभी कच्ची रोड है, ठीक है, ये इसको रोड को बनने में अभी समय है दोस्तों, और जब रोड बनेगी तो इससे ऊंचाई गेन करेगी, ठीक है, इसलिए सेफ साइड रहने के लिए साढ़े तीन फीट का कम से कम यहाँ पे प्लिंथ लेवल लिया गया है। और ऐसे में दोस्तों साढ़े तीन फीट का मिट्टी का भराव करना है तो मिट्टी का भी एक तरफा लोड दीवार पे पड़ता है। साथ ही साथ दोस्तों आपके ब्रिकवर्क को सपोर्ट करने के लिए भी बीम की आवश्यकता होती है। तो मिट्टी का जहाँ लोड आता है दोस्तों साढ़े तीन फीट से मैक्सिमम चार फीट दोस्तों, अगर ये हाइट है ना, ठीक है, तीन फीट तक है, आप डीपीसी से काम चला सकते हैं, फिर आपको इस तरीके से आरसीसी वर्क करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों साढ़े तीन फीट चार फीट का है तो उस समय बीम देना जरूरी है। इस तरीके से बीम दिया गया, आप देख सकते हैं। बीम के बाद में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ से आपका एक्चुअल दोस्तों रूम का हाइट यहाँ से फ्लोर के बाद दोस्तों सील तक कितना हाइट है, वही एक्चुअल में इस बेडरूम की हाइट होगी। और इसके बीच में दोस्तों एक दो, ये तीसरा, तीसरा वाला आप देखेंगे दोस्तों यहाँ से एक बीम तो नहीं बोला जा सकता, ये बैंड दिया गया, ठीक है, आरसीसी बैंड दिया गया, ठीक है। आरसीसी बैंड क्या सब करता है, सबसे पहले दोस्तों आप देखेंगे ये जो खिड़की का जो ओपनिंग है ना, बहुत जगह देखते होंगे पुराने कंस्ट्रक्शन में देखते होंगे दोस्तों कि खिड़की के किनारे पे यहाँ क्रैक्स डेवलप होते थे, यहाँ पे क्रैक्स डेवलप होते थे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट लोड लगता था। उसको दोस्तों यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे देखेंगे एक हमें सरफेस प्रोवाइड करना होता है। और इसीलिए दोस्तों कम से कम अगर दोस्तों इस वाले कॉलम के उस वाले कॉलम से दोस्तों अगर इस तरीके से कनेक्ट नहीं करेंगे फिर भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, चूंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे नौ इंच वाला ब्रिक वर्क है। लेकिन दोस्तों जहाँ पे ओपनिंग आ रही है ना, जहाँ पे इस तरीके से खिड़की है, उस जगह पर दोस्तों इस तरीके से आरसीसी बैंड आपको दिलवाना है, ठीक है। तो इतना ज़रूरी है, ये बिल्कुल ये ऑप्शनल है, ठीक है। आरसीसी बैंड अगर कॉलम टू कॉलम कनेक्ट भी नहीं करते फिर भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। ये चीज़ हो गई, ये ज़रूरी था, ग्राउंड बीम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर कंडीशन है कि इसकी हाइट कितना है आपको मैंने बता दिया है। अब दोस्तों ये ज़रूरी है, ये ऑप्शनल है, ठीक है। अब दोस्तों लिंटल लेवल की बात कर ली जाए तो एज पर थंब रूल देखा दोस्तों, तो एक बीम यहाँ पे अगर आपने दिया हुआ है, फुल लेंथ का बीम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, बैंड की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आपने पूरा का पूरा दोस्तों यहाँ पे फुल लेंथ बीम दिया हुआ है तो ऊपर में 12 फीट तक दोस्तों अगर कोई भी बीम ना दिया जाए एज पर थंब रूल दोस्तों किसी प्रकार की कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप देखेंगे लिंटल लेवल पे जैसे कि यहाँ ओपनिंग है, यहाँ पे दोस्तों आपको बीम देना जरूरी है, ठीक है। आगे भी देखेंगे दोस्तों ओपनिंग है, यहाँ पे बीम देना जरूरी है, यहाँ पे बीम देना जरूरी है दोस्तों। तो यहाँ पे छः इंच छः इंच इस तरीके से यहाँ पे एक फीट डेढ़ फीट एक फीट डेढ़ फीट दोस्तों ऐसा जगह अगर बच रहा है तो उनको दोस्तों कनेक्ट कर देना ही काफ़ी समझदारी वाला काम होता है। क्योंकि दोस्तों ये कॉलम से कॉलम अगर बीम कनेक्ट हो जाता है तो ये एक टाई बीम का भी काम करता है, ठीक है, और ये लिंटल बीम का भी काम कर रहा है। वैसे दोस्तों अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे मान लीजिए दोस्तों ये ओपनिंग्स नहीं होते तो इस वाले बीम की आवश्यकता बहुत ज़्यादा नहीं थी, ठीक है, समझ गए। ओपनिंग में देना मजबूरी है, लेकिन दोस्तों अगर छः इंच आठ इंच का जगह बच रहा है तो उनको दोस्तों टाई बीम बना देना ही समझदारी का काम होता है, क्योंकि उनसे मजबूती एक्स्ट्रा बढ़ जाती है। क्योंकि अगर दोस्तों यहाँ पे पाँच इंच छः इंच अगर नहीं भी देते हैं, बहुत ज़्यादा आप बचत नहीं करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों शटरिंग वगैरह करने में समय एक्स्ट्रा लगेगा, जिससे बात आपको लेबर कॉस्ट मिला करके वही आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इस तरीके से कंडीशन में अगर है तो आपको लिंटल बीम देना चाहिए। और फ्लोर बीम तो दोस्तों ज़रूरी है, क्योंकि छत का जितना भी लोड है आप देख सकते हैं अभी शटरिंग भी नहीं खोला गया, ठीक है। ये देखिए अब, अब जैसे ही दोस्तों शटरिंग अभी सपोर्ट किए हुए स्लैब को, ठीक है, शटरिंग जैसे ही हटाएंगे दोस्तों जो छत का पूरा का पूरा लोड है आप देखेंगे इस वाले स्लैब बीम पे आ जाएगा, ठीक है, इस वाले स्लैब बीम पे आ जाएगा। तो स्लैब बीम अगेन दोस्तों बहुत ही ज़रूरी है। तो आपने देखा दोस्तों कौन सा बीम कितना ज़्यादा ज़रूरी है, किसको हम हटा सकते हैं, कौन सा बीम बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही बेसिक टू एडवांस जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।